चलिए बच्चों आगे चलते हैं। नेक्स्ट इज Irodov के चैप्टर नंबर थ्री का question number two. Chapter three is electrodynamics, more specifically ये Electrostatics का सवाल है। आसान सवाल है। मैं 3.1 नहीं कर रहा क्योंकि 3.1 के अंदर बड़ा simple K Q one Q two upon R square का सवाल है। सिर्फ और सिर्फ आपको प्रोटॉन्स और इलेक्ट्रॉन्स के मास और चार्जेस याद रहने चाहिए। ये सवाल रिलेटिवली थोड़ा सा बेटर है, इसको हम देखते हैं, समझते हैं, इसको अपन करने की कोशिश करते हैं। इसके अंदर हल्का फुल्का मोल कंसेप्ट भी लगेगा, लेकिन बहुत ही हल्का फुल्का यूनिटरी मेथड टाइप का। सुनिए बच्चों, what would be the interaction force between two copper sphere each of mass 1 gram separated by distance 1 meter if the total electronic charge in them differ from the total charge of the nucleus by 1%? मतलब इलेक्ट्रॉन्स का जो चार्ज है वो न्यूक्लियस के चार्ज से एक परसेंट वेरी करता है, कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है, लेकिन वेरी एक परसेंट कर रहा है। Okay, we will think about this. सबसे पहले बड़ा ज़रा अगर हम कॉपर की बात करें तो कॉपर बड़ा मेरे ख्याल से उसका जो एटॉमिक नंबर होता है वो 29 होता है और उसका जो मोलर मास है बेटा वो 63.5 ग्राम पर मोल होता है। इसका मतलब एक मोल के अंदर 63.5 ग्राम्स होते हैं। तो एक ग्राम में कितने मोल्स होंगे? एक ग्राम में बेटा मोल्स होंगे 1 ग्राम डिवाइडेड बाई 63.5 ग्राम पर मोल। इतने मोल हमारे पास एटम के, सॉरी कॉपर के एटम्स हैं एक ग्राम के अंदर। ठीक है, हर एटम के पास उनतीस प्रोटॉन है, तो कुल मिलाकर कितने प्रोटॉन होंगे निकाल लेंगे। अच्छा एक मिनट, हाँ ये तो मैंने मोल्स निकाले हैं। एटम की संख्या निकालने के लिए हमें अवोगेड्रो नंबर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। Avogadro number is six point zero two three into ten raise to power twenty three. ये हमारे पास आ गया टोटल नंबर ऑफ एटम्स की संख्या। हर एटम के अंदर, हर एटम के अंदर उनतीस प्रोटॉन है, उनतीस प्रोटॉन है। उनका चार्ज कितना होगा? उनका चार्ज होगा बेटा मल्टीप्लाइड बाई ई। तो कुल मिलाकर इतना आपके पास एक तरीके से पॉजिटिव चार्ज है। सर नेगेटिव चार्ज कितना है? नेगेटिव चार्ज मोर और लेस इतना ही है, मोर और लेस इतना ही है। ये कह रखा है कि नेगेटिव चार्ज जो है वो भी मोर और लेस इतना ही है, इतना ही है। थोड़ा सा अंतर है, कितने का? एक परसेंट का। मतलब या तो इससे एक परसेंट ज्यादा है या एक परसेंट कम है। लेट से इससे एक परसेंट कम है तो ये है नाइन्टी नाइन बाई हंड्रेड। और सॉरी बेटा इलेक्ट्रॉन का जो चार्ज होता है वो तो माइनस ई होता है। दोनों को अगर मैं जोड़ता हूं तो कुल मिलाकर मेरे पास जो चार्ज आता है बड़ा उसकी वैल्यू मेरे पास आएगी दैट इज वन, बड़ा ग्राम से ग्राम कैंसिल, ठीक है, that will be one upon sixty three point five into six point zero two three into ten raise to power twenty three into twenty nine into बड़ा ई की value one point six into ten raise to power minus nineteen, और one minus ninety nine by hundred is बड़ा ऑफकोर्स वन बाई हंड्रेड। ये वन बाई हंड्रेड आप डायरेक्ट भी लिख सकते थे कि भाई नेगेटिव वाला जो चार्ज है वो पॉजिटिव वाले चार्ज का 99% है, तो 99% तो बैलेंस हो गया, सिर्फ और सिर्फ 1% आपके पास चार्ज पॉजिटिव एक्स्ट्रा है, तो उसको आप डायरेक्ट ऐसे लिख देते हैं। ये आपके पास एक तरीके से चार्ज आ गया है बड़ा, एक तरह से हमारे पास ये चार्ज आ गया। इसकी जो वैल्यू है बेटा रफली four point three into ten raise to power two coulomb आएगी, ठीक है। अगर आपने ये मान लिया होता कि नेगेटिव चार्ज एक परसेंट ज़्यादा है तो इतना ही चार्ज आता, लेकिन नेगेटिव आ जाता, ठीक। आपने मान लिया कि electronic charge एक परसेंट कम है तो यही चार्ज आपका पॉजिटिव आ गया, उससे कोई बहुत बड़ा फर्क तो पड़ना है नहीं। अब हमारे पास सिचुएशन ये है कि ऐसे दो कॉपर हैं, ये रहा कॉपर और ये रहा कॉपर, इसके पास भी चार्ज क्यू है, इसके पास भी चार्ज क्यू है, दोनों के बीच में सेपरेशन है हमारा वन मीटर, इसके पास चार्ज पॉजिटिव, इसके पास चार्ज पॉजिटिव, ये और ये एक दूसरे को रेपल करेंगे और रेपल करेंगे तो उसका फोर्स पूछा है बेटा, force is of course K Q one Q two upon R का स्क्वायर। बेटा सिर्फ और सिर्फ फॉर्मूला लगाना है, के की वैल्यू है nine into ten raise to power nine, बेटा यूनिट क्या होती है newton metre square per coulomb square, multiply by Q one Q two, दोनों चार्ज थोड़ा बराबर हैं, चार्ज की वैल्यू है four point three into ten raise to power two coulomb का स्क्वायर, बेटा कुलाम्ब का स्क्वायर कुलाम्ब का square cancel, divide by distance, distance is बेटा ऑफ कोर्स योर वन मीटर, बेटा ये मीटर का स्क्वायर मीटर का स्क्वायर भी आपका कैंसिल और आपका आंसर बड़े आराम से आ ही जाएगा। बेटा एक बार चेक कर लेना, शायद पीछे आंसर दे रखा होगा one point seven four into ten raise to power fifteen newton रफली, ये बड़ा आपका आंसर आ गया। तो आई होप तुम सारी सारी कहानी बेटा इसके अंदर समझ गए होंगे। अगर आपका नेगेटिव चार्ज और पॉजिटिव चार्ज बराबर ही होता फिर तो आपका कॉपर न्यूट्रल हो जाता, है कि नहीं बेटा? और अगर कॉपर न्यूट्रल हो जाता फिर तो बेटा कोई फोर्स ही नहीं लगता। तो जानबूझ के सवाल में ऐसा लिखा हुआ था कि इलेक्ट्रॉन्स का जो चार्ज है वो प्रोटॉन्स के चार्ज से एक परसेंट डिफरेंट है, तो सिर्फ और सिर्फ वो जो एक परसेंट है उसी का चार्ज लिख दो, वही, क्योंकि बाकी 99% तो बैलेंस कर गया, वो जो एक परसेंट है वही आपका एक तरीके से चार्ज हो गया। दोनों के पास चार्ज बराबर है ही, तो बड़ा हमारा फोर्स बड़े आराम से इस तरह से निकाल सकता है। आई होप इस बात को समझ गए होंगे। आगे चलते हैं।